ये धरती के सबसे दुर्गम इलाकों में रहते हैं। इन्होंने खुद को सबसे कठिन हालात में ढाल लिया है। लेकिन एम्परर पेंगुइन की प्रजाति जिस बर्फ पर निर्भर करती है वो इस साल बहुत तेजी से पिघलती जा रही है। एम्परर पेंगुइन के बच्चे इस वजह से बड़ी संख्या में मारे गए हैं।
This is really a sign of things to come.
ये आगे क्या होने वाला है उस तरफ इशारा कर रहा है।
We expect that emperor penguins are going to really suffer with climate change.
हमें लगता है कि क्लाइमेट change की वजह से emperor penguins को काफ़ी कुछ झेलना पड़ेगा।
And this is really poignant because most of these penguins will never have seen a human being in their life.
इंसानों की वजह से होने वाला जलवायु परिवर्तन उनके भविष्य पर असर डाल सकता है।
But human-induced climate change.
प्रजनन की प्रक्रिया पूरी करने के लिए emperor penguins को कम से कम 9 महीने तक ठोस बर्फ चाहिए। उनके रोएदार निचले हिस्से को वाटरप्रूफ पंख में ढालने के लिए उन्हें बर्फ में रहना पड़ता है। दिक्कत यह है कि इस सीजन में बर्फ तेजी से पिघल रही है और अगर पेंगुइन के बच्चे पूरी तरह से तैयार हुए बिना पानी में उतरते हैं तो उनकी मौत हो जाती है। ये जो रेड लाइन मैप में नजर आ रही है, पहले गर्मियों में वहां तक समुद्री बर्फ जमी होती थी, लेकिन साल 2023 में इसमें रिकॉर्ड गिरावट देखी गई है। केवल सफेद और लाइट ब्लू वाले इलाके में बर्फ है। इस इलाके में समुद्री बर्फ पूरी तरीके से पिघल चुकी है। यहाँ एम्परर पेंगुइन की 5 कॉलोनियां हैं। इनमें से 4 कॉलोनियों में सभी बच्चे मारे गए। इनकी संख्या 5 से 10 हजार के करीब हो सकती है। अंटार्कटिक की कुल 66 कॉलोनियों में 19 में या तो प्रजनन की प्रक्रिया आंशिक रही है या पूरी तरह से असफल हुई है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यही ट्रेंड जारी रहा तो इस सदी के अंत तक 90% एम्परर पेंगुइन पर खत्म होने का खतरा मंडरा रहा है।
We had a record annual minimum low in February of this year, and also what's happening right now, so in Antarctic winter, as the ice freezes up, is that that ice is not freezing as fast as it normally would, because it is so far outside observed previously.
इस साल फरवरी में साल की सबसे बड़ी गिरावट देखी गई और अंटार्कटिक की सर्दी में फिलहाल जो बर्फ जमती है वो उस तेजी से नहीं जम रही जैसी जमा करती थी। हमें बदलाव की उम्मीद थी, लेकिन इतनी तेजी से और इस हद तक नहीं।
We expected change.
अंटार्कटिका एक अभूतपूर्व हालात से गुजर रहा है और एम्परर पेंगुइन इस वजह से अपने बच्चों को गंवा रहे हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि अगर हम कार्बन उत्सर्जन कम कर पाए तो शायद हमारे पास इस सुंदर और बेहतरीन प्रजाति को बचाने का मौका हो। वैज्ञानिक कहते हैं कि penguins का भविष्य अब हमारे हाथों में है।